जैहें दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग गाइस आज की इस वीडियो में आपने बात करेंगे कि अगर आप किसी प्रोपर्टी की रजिस्ट्री कराते हैं मालीज अगर आप कोई भी प्रोट खरीते हैं या कोई भी आप एक स्पिस्फिक प्रोपर्टी का तोगड़ा खरीते है या किसी agriculture की लेंड को खरीते हैं या residential लेंड को खरीते हैं किसी पर करके अगर आप कोई property purchase करते हैं तो उस property को खरीदिने का पूरा complete process क्या होता है इसके लिए आपको जरूरी चीजें क्या है किन-किन चीजों को आपको mandatory ध्यान में रखना चाहिए और किन-किन चीजों की पूरत होती है एक्चली बहुत सारे लोगों को यह confusion होता है और बहुत सारे लोगों ऐसे scam में भी फस जाते हैं जिन प्रोपर्टी खरीदने का पूरा knowledge नहीं होता है for example के तोर पर अगर हम समझे कि कोई ऐसी property है जो की बिकने योगे नहीं है लेकिन उसको scam करके आपको को ध्यान में रखनी चाहिए और प्रोपरटी खरीदने के किन किन डॉकिमेट्स की झ्योड़ पर्दिए सो कैज मैं हूँ चंद्रवान चक्रवर्ती चली चलते हैं देख लेते हैं प्रोपर्टी खरीदने का कंप्लीट्च ग्रउट्स क्या होता है परसेle पहले सबसे पहले ये make sure करना ये तैंक करना बहुत ही जरूरी होता है कि property का type क्या है और example जैसे property एक सेवा भूमी की property है या फिर property एक individual property है यानि कि किसी मालिक की honor की property है या किसी honor की property है particular किसी कबजेदार की property है या property पट्टे की property है या किसी भूदान की property है अगर property किसी सास की है, कचबजे की property या किसी भूधान की property है या फिर पठे की property है, या कविक property है या नजूल की property है तो ऐसी property को आपको purchase नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसी property की registry तो माली जी किसी तरह के से होती नहीं है अगर किसी तरीके से आपने करवा भी लिए, तो उस property का mutation आपका नहीं होगा, यानि कि अगर property सेवा भूमी की जो कोटवारों को दी जाती है, अगर वो property है, या फिर पट्टे की property है, या फिर भूदान की property है, ऐसी property कि आप registry अगर करा भी लेते हैं, तो जब आप इस property का mutation किसी भू अलजिन की property या भू अधिकार की property है, माली जे किसी particular आदमी के नाम पर registered property है, और वो property माली जे सास की property नहीं है, और उस property को आप खरीद रहे हैं, तो सबसे पहले आप ये देखिए कि कि क्या उस property पर किसी प्रकार का कोई case चल रहा है, सिविल इस्तर पे, या फिर नियाल है, इस तरफे या तैसिल, इस तरफे या फिर हाई लेवर पे, किसी प्रकार का अगर कोई case चल रहा है, तो सबसे पहले आप उस case की जाच परताल कीजिए, कि आखिर इस property से related जो भी case चल रहा है, उस case की जड़ है, क्या है, और उस property का जो case है, किस प्रकार का चल रह है या नहीं है, ये आपको देखना चाहिए, चुकि अगर property पे किसी प्रकार का loan है, या फिर property किसी bank के अंदर बंदक है, उस property का use करके अगर loan लिया गया है, तो उस property के registry नहीं होगी, इसलिए आप पहले ये देख लें, कि ये property कहीं भी बंदक है या नहीं है, तब ही आप पैसे invest करें, इसके बाद सबसे जो important चीज़ है, वो ये है कि property का जो type है, वो किस प्रकार का है, एक property इंडिव्यूजन भी हो सकती है, और सामिल खाते की property भी हो सकती है, for example के तोर पर अगर आप किसी property को खरीद रहे हैं, उसके चार हिस्सेदार है, तो वो सामिल खाते की property कह कहलाएगी, लेकिन अगर उस property का कोई एक मालिक है, कोई एक भूली स्वामिल, तो वो property इंडिव्यूजर property कहलाएगी, अगर सामिल खाते की property है, तो इसमें सबसे पहले आपको ध्यान देने वाली बात यह है, जो भी आदमी property को बेच रहा है, उसमें उस property का total हिस्सक कितना ह पर इक्जामपल अगर एक property बीस आरे हैं और उसके चार मालिक हैं, तो प्रत्यक आदमी के हिस्से में पाँच पाँच आरे की property आईगी, लेकिन अगर वो आदमी आपको पाँच आरे से ज्यादा की property बेचता है, तो आपको property नहीं खरीनी चाहिए, इससे पहले आपको उस property property का बटवारा करवाना चाहिए, उससे बोलके या फिर बेचने वाले से कि आप इस property का बटवारा इंडिव्यूजर कराईए, तब जाके इस property को हम खरी देंगे, अगर property सामिल खाते की property है, तो वो property कि स्काइप की property है, यह आपको देखना चाहिए, एंसेस्टरल property है, या फ history होने के बाद उसमें नामांतरण में दाखिल कारिज में रोग लगा दें और आपका नामांतरण नहीं होगा, तो सबसे पहले तो आपको यह देखना चाहिए, प्रपरटी इंडिव्यूजर है, या सामिल खाते की है, अगर सामिल खाते की है, तो कितना हिस्सा आप खरीद बारसानों को कोई अपती है या नहीं है, पहले आप इस चीज के लिए क्लियर कर लीजीगा, यहीं सेम कंडिजन लागू होती है, इंडिव्यूजर प्रपरटी में, अगर प्रपरटी का टाइप इंडिव्यूजर भी है, उसका कोई एक ओनर भी है, तो भी आपको यह चेक प्रपरटी एक सेर्फ प्रपरटी नाओं के एंसर्श्चल प्रपरटी है, इंडिव्यूजर किसी आदमी के नाम पर है, तो भी आपको इस चीज के लिए पूरी तर से सुनिश्चित कर लेना चाहिए, यह प्रपरटी खरीदने के बाद दाखिल खारिज में, इसके किसी भ प्रपरटी साइन किया गया है, यह आपको जानना बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि प्रपरटी के तहत अगर आप किसी प्रपरटी को खरीदते हैं, और जाके अगर बाद में अगर प्रपरटी का ओनर यह प्र जब्यक्शन लगाता है, तो भी अपत्ती आ सकती है दाके बहुत ही ज़रूरी है कि जिस भी प्रोपर्टी को आप खरीद रहे हैं जिस भी प्रोपर्टी को आप पर्चिस कर रहे हैं वो प्रोपर्टी किसी दूसरे के नाम पर गेलरी तो नहीं रखी हुई है या फिर किसी प्रकार की रेजिस्टर वसीयत तो उसके नाम पर नहीं की ग तो आपको उसकी जड़ पता करनी चाहिए और ऐसी प्रोपरटी को पर्चस नहीं करना चाहिए जब तक कि प्रोपरटी फूर तरसे क्लियर नुद इन सारी चीजों को कनफर्म करने पे लिए अगर यह सारी चीजें टू है तो यह अप प्रोपर्टी परचस करें अगर वाइस तो आपको इन चीजों को निकलवा लेना है इनके certified copy आपको निकलवा लेना है यह जो जितने भी सारे points हैं इनको आप आसानी से पता कर सकते हैं प्रोपर्टी के खसने से या किस्तबंदी से जैसे को उस पर बंदक भी लिखा होता है उस पर कितने सामिल खाते धारक है या फिर प्रोपर्टी के टोटल एरिये किता है यह आप प्रोपर्टी के लेंड से क्रिकार्ट से पता कर सकते हैं लेंड रिकार्ट के लिए हरे के स्टेट की अपनी एक इंडी गैडिव्eless Web Sight है उसमेब साइट पर जाके आप प्रोपर्टी का सारा ब्योरा देख सकते हैं या फिर आप अपने पटवारी या लेक पाल से भी पता कर सकते हैं कि यह प्रोपर्टी कैसी है हम इस प्रोपर्टी को पर्चस करना चाहिए यह नहीं करना चाहिए तो वह सिंपल आपको एडवा पड़ते हैं साइट से आपको फोटो लेनी हैं तिन डायक्षन में आपको फोटो यह ले इसके बाद सब्सक्राइब होते हैं섯 चीज़ंऄ आपको रर्यिस्ट्री कराने के लिए किसी प्रपर्वर्टी की सब्सक्राइब पर आपको लेकारी के सब्सक्राइब तब जाके वहाँ पर आपके गवाही लेता है और आपके नाम पर वो रजिस्ट्री हो जाती है और गवाहों के भी वहाँ पर व्योरण दिया जाता है उस रजिस्ट्री ने तो काईस यह थी आज की वीडियो आज की इस वीडियो में आपने जाना कि आप किसी प्रोपर्टी को पर्चेस करने से पहले किन किन चीजों को ध्यान में रख सकते हैं और किन किन चीजों को मेंडेटरी आपको ध्यान में रखना चाहिए अगर वीडियो पसंद आया हो तो ल लंबा हो जाएगे तो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि प्रॉपर्टी पर्चिस करने के इम्मेडियेट बात आपको क्या क्या चीजे कर लेने चाहिए ठैक्स दो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाएं टाटा बाइवाए